परिमेय संख्याओं के प्रश्नावली एक दशमलव तीन के प्रश्नों को आज हल करने जा रहे हैं। प्रश्न संख्या एक है, निम्नलिखित को सत्यापित कीजिए। ए नंबर है तीन बटे आठ गुना पांच बटा नौ बराबर पांच बटा नौ गुना तीन बटे आठ। इसी तरह से एक प्रश्न संख्या बी भी है। तो हम देख रहे हैं कि ये जो हमें सत्यापित करना है यह परिमेय संख्याओं के गुणन का क्रम विनिमय नियम है। तो आइए इसे हल करते हैं आ, या कहें सत्यापित करते हैं। प्रश्न संख्या ए वन का ए, ये है तीन बटा आठ गुना पांच बटा नौ बराबर पांच बटा नौ गुना तीन बटे आठ। सत्यापित करने का जो प्रश्न होता है उसमें हमें क्या करना होता है कि बराबर के बाईं ओर जिसे हम एलएचएस करते हैं और बराबर के दाहिनी ओर जिसे हम आरएचएस कहते हैं, इनका अलग-अलग हम मान निकालते हैं और फिर हम देखते हैं कि दोनों का मान समान होता है और जब दोनों का मान समान होता है तो यही सत्य, इसे ही कहते हैं सत्यापित करना। तो आइए पहले हम एलएचएस का मान निकालते हैं। एल एच एस यानी लेफ्ट हैंड साइड या इसे हिंदी में कहें बायां पक्ष। तो ये है तीन बटा आठ गुना पांच बटा नौ। तो यहां ये तीन और नौ, तीन से नौ कट जाएगा, तीन का तीन और तीन तिहाई नौ, तो ये हमारा आ गया पांच बटा चौबीस। अब ठीक इसी तरह से हम आर एच एस का मान निकालेंगे, आर एच एस, तो ये है पांच बटा नौ गुना तीन बटा आठ। तो यहां भी हम देख रहे हैं तीन एका तीन और तीन तिहाई नौ, तो इसका मान आ गया हमारा पांच बटा चौबीस। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि एल एच एस का मान भी आ गया पांच बटे चौबीस और आर एच एस का मान भी आ गया पांच बटा चौबीस। तो इससे हमें क्या प्राप्त होता है, एल एच एस बराबर आर एच एस, यानी दोनों का मान बराबर है। तो ये हमारा हो गया सत्यापित।
अब प्रश्न संख्या दो को देखते हैं। निम्नलिखित को सत्यापित कीजिए। तो यहाँ जो प्रश्न दिया गया है, ये परिमेय संख्याओं के गुणन का साहचर्य नियम है। तो आइए इसे भी हल करते हैं। प्रश्न संख्या दो का ए। चलिए, और ये प्रश्न है माइनस पांच बटा दो गुना माइनस सात बटे चार और ये ब्रैकेट है गुना एक बटा तीन बराबर माइनस पांच बटा दो गुना और ये ब्रैकेट है माइनस सात बटे चार गुना एक बटा तीन। तो यहाँ भी हम एल एच एस का पहले मान निकालेंगे, एल एच एस। तो ये माइनस पांच बटा दो और गुना माइनस सात बटे चार गुना एक बटा तीन और ये ब्रैकेट है। तो ब्रैकेट की क्रिया हम पहले करते हैं, तो यहाँ तो कुछ नहीं कट रहा है, तो ये माइनस माइनस प्लस हो गया, पांच सते पैंतीस, पैंतीस बटा ये दो चौके आठ और ये गुना एक बटा तीन, तो ये आ गया हमारा पैंतीस बटे चौबीस। तो ये हमारा एल एच एस निकल गया। अब ठीक इसी तरह से हम आर एच एस का भी मान निकालेंगे। R H S, R H S है माइनस पांच बटा दो गुना ब्रैकेट माइनस सात बटे चार गुना एक बटा तीन। तो इसका मान हमारा आ जाएगा, देखिए आ, ये माइनस पांच बटे दो और इस ब्रैकेट की क्रिया एक साथ करेंगे तो ये माइनस सात बटे बारह, तो ये माइनस माइनस प्लस हो गया, पांच सते पैंतीस और ये दो गुने बारह हो गया चौबीस। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि यहाँ भी हमें मिल गया एल एच एस बराबर आर एच एस, यानी बायां पक्ष बराबर दाहिना पक्ष। ये हमारा सत्यापित हो गया। प्रश्न संख्या तीन, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। ए नंबर है माइनस आठ बटे सात गुना इक्कीस बटे बारह बराबर इक्कीस बटे बारह गुना खाली स्थान। स्पष्ट रूप से हम देख रहे हैं कि ये परिमेय संख्याओं के गुणन का क्रम विनिमय नियम है। तो यहाँ हमारा हो जाएगा माइनस आठ बटे सात। ठीक इसी तरह से बी नंबर भी परिमेय संख्याओं के गुणन का क्रम विनिमय नियम है, तो यहां भी हो जाएगा यहां माइनस चार बटे तीन। अब ये सी नंबर, आ, इसका खाली स्थान में क्या होगा, इसके लिए हमें इसे हल करना होगा। तो आइए इसे हल करते हैं। आ, थ्री का सी, ये है नौ बटे आठ भाग और ये आ, खाली स्थान बराबर माइनस तीन बटा दो, या इस खाली स्थान की जगह हम x भर के और इसे हल करते हैं। तो ये नौ बटे आठ भाग x बराबर माइनस तीन बटा दो, या नौ बटे आठ गुना एक बटा x बराबर माइनस तीन बटा दो, या एक बटा x बराबर माइनस तीन बटा दो, और ये जो नौ बटा आठ है ये यहाँ पर बराबर के इस ओर जब आएगा दाहिनी ओर, तो ये यहाँ पर होगा गुना आठ बटा नौ। तो यहाँ देखिए दो एका दो, दो चौके आठ, और यहाँ तीन एका तीन और तीन तिहाई नौ, तो ये हमारा आ गया माइनस चार बटा तीन। ये वन बाई एक्स बराबर है, तो हमें तो x का मान निकालना है खाली स्थान का, तो x बराबर हो जाएगा माइनस तीन बटा चार। तो यहां पर हमारा खाली स्थान में आएगा माइनस तीन बटा चार। डी नंबर ये भी क्रम विनिमय नियम है, तो यहां होगा माइनस इक्कीस। अब प्रश्न संख्या चार है, निम्नलिखित के गुणात्मक प्रतिलोम अर्थात व्युत्क्रम ज्ञात कीजिए। तो पहले हमें यह जानना होगा कि गुणात्मक प्रतिलोम, किसी संख्या का गुणात्मक प्रतिलोम या व्युत्क्रम क्या होता है। तो आइए इसे देखते हैं क्या होता है। मान लीजिए कोई संख्या x है, तो इसका गुणात्मक प्रतिलोम ऐसी संख्या होगी जिसको हम गुना करने, जिससे हम गुना करेंगे तो ये एक आएगा, यानी ये गुणात्मक तत्समक आएगा। तो x को हम किससे गुना करेंगे, वन बटे एक्स से गुना करेंगे, तो इसका जो गुणनफल आएगा ये गुणात्मक तत्समक अर्थात एक आएगा। तो हम देख रहे हैं कि ये x है तो ये इसका गुणात्मक प्रतिलोम हो गया वन बाई एक्स। तो ठीक इसी तरह से बारह बटे तेईस का गुणात्मक प्रतिलोम हो जाएगा तेईस बटा बारह, और ये माइनस ग्यारह बटे उन्नीस का क्या होगा, माइनस उन्नीस बटे ग्यारह। पाँच का हो जाएगा एक बटा पाँच और माइनस वन का क्या होगा? ये माइनस वन ही रह जाएगा, है ना? क्योंकि माइनस वन को जब हम माइनस वन से गुना करेंगे तो एक आ जाएगा हमारा गुणात्मक तत्समक। अब ई नंबर है दो बटे माइनस पाँच तो ये होगा इसका व्युत्क्रम माइनस पाँच बटे दो। प्रश्न संख्या पाँच, निम्नलिखित को सत्यापित कीजिए। ए नंबर है तीन बटे पाँच गुना दो बटे सात जोड़ तीन बटे सात बराबर तीन बटे पाँच गुना दो बटे सात जोड़ तीन बटे पाँच गुना तीन बटे सात। इसी तरह से बी नंबर वाला भी प्रश्न है। ये जो प्रश्न है ये परिमेय संख्याओं के वितरण के गुण वाले प्रश्न है और इन्हें हमें सत्यापित करना है। तो आइए इसे मैं इसका मैं पहला ए नंबर सत्यापित करता हूं। क्वेश्चन नंबर फाइव, प्रश्न संख्या ए, तीन बटा पांच गुना ब्रैकेट दो बटे सात जोड़ तीन बटे सात बराबर तीन बटे पांच गुना दो बटा सात, ये ब्रैकेट में है, फिर प्लस तीन बटे पांच गुना तीन बटा सात। तो पहले भी हम देख चुके हैं कि सत्यापित करने में हमें क्या करना होता है कि बायां पक्ष और दाहिना पक्ष दोनों का मान अलग-अलग निकालकर हमें दिखाना होता है कि दोनों के मान बराबर हैं। तो आइए हम बायां पक्ष यानी एलएचएस का मान निकालते हैं, क्या आता है, इसे हल करते हैं। तो ये है तीन बटे पांच गुना दो बटे सात जोड़ तीन बटे सात। तो हम यहां क्या करेंगे, ये तीन बटे पांच गुना, चूंकि ब्रैकेट की क्रिया पहले करनी है तो इसे हम जोड़ेंगे दो बटा सात जोड़ तीन बटा सात। तो इसका हर देख रहे हैं, यहां भी सात है, यहां भी सात है, यानी ये दोनों जो परिमेय संख्याएं हैं वे समान हर वाली हैं। तो ये हो जाएगा हमारा पांच बटा सात।
अर्थात तीन, ये पांच और पांच तो कट जाएगा ना, तो बच गया हमारा तीन बटा सात। अब ठीक इसी तरह से हम आर एच एस का मान निकालते हैं, आर एच एस तो ये है तीन बटा पांच गुना दो बटा सात जोड़ तीन बटा पांच गुना तीन बटा सात। तो अब इसके, इसे गुना करेंगे तो तीन दूना छ बटा सात पचे पैंतीस और यहां तीन तिहाई नौ बटा पैंतीस बराबर आ, इसका हर भी इस परिमेय संख्या का हर भी पैंतीस है और इसका भी पैंतीस है, यानी ये दोनों समान हर वाले हैं। तो ये हो जाएगा हमारा पंद्रह बटा पैंतीस और इसे जब हम काटते हैं पांच से तो ये पांच तिहाई पंद्रह और पांच सत्ते पैंतीस, तो ये आ गया तीन बटा सात। तो इस तरह हम देख रहे हैं एल एच एस का मान भी तीन बटा सात है और आर एच एस का मान भी तीन बटा सात है, इसलिए एल एच एस बराबर आर एच एस और ये सत्यापित हो गया चूंकि ये दोनों बराबर है, सत्यापित। ठीक इसी तरह से हम बी नंबर प्रश्न को भी हल कर सकते हैं, इसे आप स्वयं से हल करेंगे। प्रश्न संख्या छह, गुणन पर योग एवं व्यवकलन पर वितरण गुण के उपयोग से निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। वितरण गुण का प्रयोग करते हुए हमें इनका मान निकालना है, तो आइए इसका मान निकालते हैं। प्रश्न संख्या छह और इसका ए, ये है माइनस तीन बटे सात गुना पांच बटे बारह जोड़ ग्यारह बटे बारह गुना माइनस तीन बटे सात बराबर। हम देख रहे हैं कि इस जोड़ के बाईं तरफ और दाहिनी तरफ यहां भी माइनस तीन बटे सात है और यहां भी माइनस तीन बटे सात है, तो इसे हम कॉमन ले लेते हैं। दोनों में है अर्थात ये कॉमन है, तो इसे हम इस तरह से कॉमन लेते हैं, यानी बाहर लाते हैं, तो ये माइनस तीन बटे सात और फिर ब्रैकेट में इस ओर बच गया हमारा पांच बटे बारह और जोड़ ग्यारह बटे बारह।
बराबर माइनस तीन बटे सात। ये देखिए ये गुना है, आ, इन दोनों परिमेय संख्याओं का हर समान है, यहां भी बारह है यहां भी बारह है, तो ये हमारा हो जाएगा सोलह बटा बारह। जोड़ेंगे तो आ, तो फिर अब हम देख रहे हैं कि ये आ, कटेगा तीन एका तीन और तीन चौके बारह और ये चार से फिर चार चौके सोलह, तो ये हमारा आ गया माइनस चार एका चार बटा सात। तो ये हमारा हल हो गया। अब ठीक इसी तरह से हम बी को हल कर रहे हैं। बी ये है पांच बटा आठ गुना सात बटे बारह घटाओ तेरह बटे चौबीस और गुना पांच बटे आठ। यहां पुनः हम देख रहे हैं कि इस घटाव चिन्ह के बाईं ओर और इसके दाहिनी ओर यहां भी पांच बटे आठ है और यहां भी पांच बटा आठ है, तो इसे हम कॉमन ले लेंगे। तो ये पांच बटा आठ, तो ये अब ब्रैकेट में इधर हमारा बच गया सात बटे बारह घटाओ तेरह बटे चौबीस। तो ये पांच बटा आठ और इस गुना इसका एलसीएम जब लेंगे बारह और चौबीस का, यानी लघुत्तम समापवर्त्य, तो ये होगा चौबीस और यहां हो जाएगा चौदह घटाओ तेरह बराबर पांच बटे आठ गुना एक बटा चौबीस। तो ये तो कोई कटेगा नहीं, तो ये हो जाएगा पांच बटा, अब आठ और चौबीस को आप गुना करिए, आठ चौके बत्तीस का दो, हाथ में रहा तीन, आठ दूनी सोलह और तीन उन्नीस, तो ये हो गया एक सौ बिरानवे, पांच बटे एक सौ बिरानवे। प्रश्न संख्या सी, छह का सी, ये है माइनस सोलह बटे सात गुने माइनस तीन बटे सात जोड़ ग्यारह बटे बारह गुना माइनस तीन बटे सात। तो प्लस चिन्ह के दोनों ओर हम देख रहे हैं माइनस तीन, माइनस तीन बटे सात है, यहां भी है और यहां भी है, तो इसे हम कॉमन निकाल ले रहे हैं। तो माइनस तीन बटे सात ये गुना यहां हो गया माइनस सोलह बटे सात जोड़ ग्यारह बटे बारह।
तो ये हो गया माइनस तीन बटे सात और गुना ये सात और बारह का लस हो जाएगा बारह सते चौरासी। तो सात से फिर ये बारह बार और बारह को सोलह से गुना करेंगे तो यहाँ गुना करके हम देखते हैं, ये हो गया बत्तीस और ये सोलह दो नौ एक एक सौ बिरानवे। तो ये हो गया माइनस एक सौ बिरानवे और यहाँ पर हो जाएगा ये बारह से चौरासी को भाग देंगे तो सात बारह सते चौरासी और सात से ग्यारह को गुना करेंगे तो ये सतहत्तर हो गया। बराबर माइनस तीन बटे सात गुना और एक सौ बिरानवे से सतहत्तर हम घटाते हैं तो ये बारह से सात हो गया बारह से सात हो गया पाँच, ये आठ बज गया, आठ से सात गया आ, एक और ये एक, यानी फिर से लिखते हैं माइनस एक सौ पंद्रह बटा चौरासी। और इसे अब हम आ, काटते हैं तीन से, तो ये तीन एका तीन, आ, तीन दूनी छः और ये चौबीस बच गया तो तीन ही अठी चौबीस, और और तो नहीं कट रहा है। चलिए अब हम आ, सात से देखते हैं कोशिश करके, सात एक सात चार पैंतालीस नहीं कटेगा। चलिए तो बराबर ये माइनस माइनस प्लस हो गया और ये हो गया एक सौ पंद्रह बटा सात से अट्ठाईस को गुना करेंगे, सती अठी छप्पन का छः, हाथ मेरा पांच, सात दूनी चौदह और पांच एक उन्नीस, यानी ये आ गया एक सौ पंद्रह बटे एक सौ छियानवे। अब प्रश्न संख्या डी, माइनस तीन बटे पांच गुना पांच बटे तेरह घटाओ नौ बटे तेरह, तो ये है माइनस तीन बटे पांच गुना दोनों का हर समान है तो ये हो जाएगा तेरह हर में लस कहेंगे तो पांच घटाओ नौ, तो ये हो गया माइनस तीन बटे पांच गुना माइनस चार बटे तेरह, ये माइनस माइनस प्लस हो गया, ये तीन चौके बारह बटे पैंसठ। इस तरह से ये चारों प्रश्न हमारे आ, हल हो गए और वितरण गुण का उपयोग करके हमने इनका मान निकाला।